नमस्कार। बॉलीवुड की सबसे बड़ी प्रोडक्शन कंपनियों में से एक T-series के मालिक Bhushan Kumar के खिलाफ रेप केस दर्ज किया गया है। 30 साल की महिला ने भूषण के खिलाफ काम दिलाने के बहाने रेप करने का आरोप लगाया है। इस मामले में अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं की गई है और फिलहाल मामले की जांच जारी है। Bhushan Kumar के खिलाफ डीएन नगर पुलिस स्टेशन में आईपीसी की धारा 376 के तहत केस दर्ज किया गया है। पीड़िता ने आरोप लगाया है कि Bhushan Kumar ने कंपनी में काम दिलाने के नाम पर उनका रेप किया, साथ ही फोटो और वीडियो वायरल करने की धमकी दी। आपको बता दें, ये पहली बार नहीं जब Bhushan Kumar पर इस तरह के आरोप लगे हैं। इससे पहले मीटू मूवमेंट के दौरान भी भूषण के खिलाफ ऐसे ही आरोप लगे थे। उस वक्त मॉडल ने Bhushan Kumar पर शारीरिक उत्पीड़न का आरोप लगाया था। मीटू आंदोलन के दौरान भूषण पर आरोप लगा कि एक मॉडल ने उनके साथ सोने से मना कर दिया तो उसे प्रोजेक्ट से बाहर कर दिया गया था। हालांकि इन आरोपों पर भूषण ने तुरंत प्रतिक्रिया दी और खुद पर लगे सभी आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया था। भूषण ने अपने बयान में कहा था कि मीटू आंदोलन का इस्तेमाल कुछ लोग उनकी छवि खराब करने के लिए कर रहे हैं। इस नए मामले के आने के बाद से बॉलीवुड के गलियारों में फिर से मीटू की गूंज सुनाई देने लगी है। बता दें, Bhushan Kumar पहली बार इस तरह के विवादों में नहीं फंसे हैं। इससे पहले भी वो कई बार निशाने पर आ चुके हैं। पिछले साल जाने माने सिंगर सोनू निगम ने Bhushan Kumar को म्यूजिक माफिया बताया था। साथ ही साथ कई गंभीर आरोप लगाए थे, जिसके बाद काफी बवाल मचा था। बाद में Bhushan Kumar की पत्नी दिव्या कुमार खोसला ने अपने पति का बचाव किया था और सोनू निगम को लताड़ लगाई थी। वहीं अब Bhushan Kumar को लेकर एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आई है। खैर, सच क्या है ये तो फिलहाल सामने नहीं आया है, जांच चल रही है। आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है, कमेंट करके हमें जरूर बताएं।